सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए यह बिल्कुल फ्री है जल्द लॉंच होगी दो सीटर कार ड्राइविंग लैसेंस की नहीं होगी जरूरत गिनिवा मोटर शो 2019 में लगतार एक से बढ़ करें कारों को शोकेश किया जा रहा है शो में दिखाई की कारों की जलक से आटो इंडेस्ट्री के फीचर की तस्वीरे भी साफ दिखती है इस आटो शो में पहले इलेक्ट्री कारों ने सभी का ध्यान खीच वा हाली फिलार सिट्रोन एमी वन कॉंसेट कार ने कार के शोकुईनों का ध्यान खीच रखा है चलिए आपको बता दे कि इस कार की खाथ बाते इसकी वज़े से ये कार लवर्स को बीच धूम मचा रही है इस कार की सबसे खाथ बात ये है कि कंपनी का दावा है कि एलेक्ट्रिक कार को चलाने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस की जुरत नहीं होगी दरसल ये कंसेप्ट क्वाड्रि साइकल की कैटिगरी में शामिल हो सकता है और कई देशों में क्वाड्रि साइकल चलाने के लिए लाइसेंस की अवशक्तन नहीं होती है इसलिए 16 या उससे ज़्यादा की उम्रव का कोई भी वेक्टी इसे चला सकता है डिजाइन की बात करें तो इस दो सीटर कार को बॉक्सी डिजाइन दिया गया है इसके दर्वाजे अलग-अलग डायरेक्शन में खुलते है जहां ड्राइवर का दर्वाजा कार के पीछे की तरफ खुलता है वही को ड्राइवर साइट का दर्वादा सामने की और खुलता है कार के डोर्स को अनलॉक करने के लिए QR कोड की सिस्टम दिया गया है इसके अलावा कार में वाफस कमांड और प्रीमियम फीचर्स माने जाने वाले संरूफ भी दिये गए है अगर हम पावर की बात करें तो इस छोड़ी इलेक्टिक एश्वी कार में लिथियम आयम बैटरी दी गई है जो की 45 किलोमेटर टॉप स्पीड वाई यह कार एक बाद चार्ज होने पर 100 किलोमेटर की दूरी तैगर सकती है आपको बता देगी इस कार की बैटरी को चार्ज होने में महिद 100 घंटे का टाइम लगता है और अगर हम इस कार की कीमत की बात करें तो यह कार लगबग लगबग 2-4 लाग के बीच होने की उमीद है अगर यह भारत में लाउंच होती है तो अगर आपको यह कार पसंद आई तो हमारी इस वीडियो को लाइक करना और ऐसी और न्यूस देखने के लिए हमारे हिंदी न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें धन्यवाद दोस्तो